हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं भोली और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल cookwith bholi में। आज हम बनाने वाले हैं pav bhaji. तो इसके लिए मैंने यहाँ पर कुछ सब्जियां ली है। तो एक कटोरी यहाँ पर कटी हुई पत्ता गोभी है, एक कटोरी फूल गोभी, एक आलू और एक शिमला मिर्च है, एक कटोरी हरी मटर है, दो बारीक कटी हुई प्याज है और चार बड़े टमाटर हैं यहाँ पर देसी वाले। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक कुकर रखा है, उसमें एक चम्मच तेल डालेंगे और दो चम्मच यहाँ पर मैंने बटर डाला है। जैसे ही अच्छे से गर्म हो जाए इसमें हम एक चम्मच जीरा डालेंगे और एक चम्मच राई। दस बारह मीठा नीम की पत्तियाँ हैं, तीन हरी मिर्च है, एक बड़ी प्याज है कटी हुई। प्याज को हम ट्रांसपेरेंट होने तक भून लेंगे। जैसे ही प्याज अच्छे से भून जाए इसमें हम एक चम्मच भर के काश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे और डेढ़ चम्मच यहाँ पर pav bhaji का masala है। तो masala मैंने घर में ही बनाया था, बहुत ही फ्लेवरफुल है और बहुत ही टेस्टी बनी थी, इसी के कारण ये pav bhaji. अगर आपने घर में pav bhaji का masala बनाया और इस तरीके से इसकी भाजी बनाई ना इसे डाल करके, तो आप यकीन मानिए आप market का pav bhaji खाना ही भूल जाएंगे। अब यहीं पर मैंने अदरक और लहसुन डाली है कुटी हुई। तो आठ दस लहसुन की कलियाँ थी और एक इंच अदरक का टुकड़ा था, इसे मैंने कूट लिया है अच्छे से। इसी में कटी हुई टमाटर डाल देंगे और सारे मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। अब इसी में हम सारी सब्जियां डाल देंगे। तो मटर, फूल गोभी, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च और ये कटी हुई आलू है। तो आपके पास जो भी सब्जियां अवेलेबल है आप इसे डाल करके बना सकते हैं। और pav bhaji masala बनाने की जो रेसिपी है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, तो आप वहां से देख करके बना सकते हैं। सब्जियों को मसाले के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए हमें भूनना है ताकि जो मसाले का फ्लेवर है सब्जियों में अच्छे से आ जाए। अब इसी में हम स्वाद अनुसार namak डाल देंगे और जब सब्जियां अच्छे से भून जाती है तो इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। जैसे ही सब्जियां अच्छे से भून जाए इसी में हम एक गिलास पानी डाल देंगे, जितने में सब्जियां पक सके। बिल्कुल भी ज़्यादा पानी नहीं डालना है हमें इसमें, क्योंकि सब्जियां भी अपना बहुत सारा पानी छोड़ देगी अभी। अब इसे लगभग सात आठ सीटी आने तक हमें पका लेना है। तो ये देखिए सब्जियां पक चुकी है। अब इसे एक मैशर की सहायता से हम मैश कर लेंगे। अगर आपके पास मैशर नहीं है तो आप कोई भी ग्लास के जो निचले का हिस्सा होता है उस तरफ से आप इस तरह से मैश कर सकते हैं या किसी चम्मच की सहायता से। तो ये देखिए अच्छे से इसे मैश कर लिया है मैंने और अभी ये बहुत पतली लग रही है।
क्योंकि सब्जियों ने भी बहुत सारा पानी छोड़ा है। तो गैस को हम ऑन कर लेते हैं, इसमें हरी धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे और इसका पानी हमें थोड़ा सा कम करना है। इसी में एक चम्मच भर के बटर डाल देंगे और लगभग तीन चार मिनट के लिए इसे हम और पका लेंगे, ताकि जो सब्जियों का एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाए थोड़ा सा। तो ये लीजिए, इतना थिक रखा है मैंने इसे और इसकी जो खुशबू है वो दूर दूर तक जा रही है। बहुत ही swadisht हमारी pav bhaji बनी है। तो चलिए अब हम पाव सेक लेते हैं। तो तवे पर एक चम्मच बटर डालेंगे, इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्तियां डाल देंगे। थोड़ा सा जो भाजी है वो हम डाल देंगे इसी में। आप चाहें तो यहाँ पर pav bhaji masala भी डाल सकते हैं भाजी की जगह, लेकिन जो ठेले पर मिलती है उसमें भाजी लगी हुई होती तवे पर, तो बहुत ही टेस्टी लगती है वो खाने में। और ये देखिए, इसे अच्छे से हमने सेक लिया है। और ये लीजिए, हमारी गर्मा गर्म pav bhaji तैयार है। तो आप लोगों को आज की recipe कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए। और, और अगर आप लोगों को आज की recipe अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।